नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का BRIGHT AGRO CLASSES के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। साथियों, आज अपन बात करने वाले हैं agriculture marketing सब्जेक्ट के बारे में। इस सब्जेक्ट के बारे में आज अपन कंप्लीट चर्चा करेंगे। इसमें कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है जिनमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसके साथ ही डेफिनेशन कौन से टॉपिक से पूछी जा सकती है, अंतर टिप्पणी और लॉन्ग क्वेश्चन कौन-कौन से टॉपिक से पूछे जा सकते हैं, इनके बारे में अपन क्या करने वाले हैं साथियों, चर्चा करने वाले हैं। और आज किसके बारे में चर्चा करने वाले हैं साथियों, गेस पेपर, वो भी अपन agriculture marketing के बारे में चर्चा करने वाले हैं। साथियों, अपने फर्स्ट ईयर के सेकंड सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट थी एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स, उसी का एक क्या है पार्ट है अपना agriculture marketing. ये अपने को अच्छे से समझना है क्योंकि अपने आगे जो फार्म मैनेजमेंट वगैरह जो सब्जेक्ट आएगी एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स की, वो अपने को अच्छे से कब समझ में आएगी, जब अपन मार्केटिंग को अच्छे से समझेंगे। तो साथियों, गेस पेपर के बारे में अपन चर्चा करेंगे। इसके साथ ही आपके पेपर जो चल रहे हैं वो बताया करो कि आपके पेपर कैसे क्या चल रहे हैं। अगर कोई भी आपको टॉपिक नहीं समझ में आता है या कोई भी नोट्स वगैरह नहीं मिलते हैं तो आपके ऐप पर अवेलेबल है कंप्लीट नोट्स, वो भी हिंदी मीडियम में। इसके साथ ही फिर भी अगर कोई टॉपिक में आपको, अ, दिक्कत आती है तो वो आप व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हो, 8690596638, इन नंबरों पर आप कॉल या मैसेज कर सकते हो। तो आज अपन किसके बारे में चर्चा करने वाले हैं साथियों, अपनी agriculture marketing के बारे में। तो इसमें एक वर्ड आता है अपने क्या, मार्केटिंग। कौन सा आता है साथियों, मार्केटिंग वर्ड आता है। इसको अगर समझ जाओगे तो अपनी जो, अ, सब्जेक्ट है वो क्या हो जाएगी, आसान हो जाएगी। तो देखो, इसको हिंदी में बोलते हैं विपणन के नाम से। किस नाम से जानते हैं, विपणन। सही, ध्यान से समझना। मार्केटिंग का मतलब क्या होता है, सभी किसान फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो आप सभी को पता है अपने जो, अ, माता-पिता है वो क्या करते हैं, किसी भी प्रोडक्ट को क्या करते हैं, उत्पादित करते हैं। जैसे गेहूं को उत्पादित कर लिए, ये अपने घर पर है या अपने खेत में मान लो। अब इसको अपन क्या कर देते हैं, अंतिम कंज्यूमर तक या उपभोक्ता तक क्या कर देते हैं, पहुंचा देते हैं। कंज्यूमर किसको बोलते हैं, उपभोक्ता को बोलते हैं, जो कि इसका यूज करता है, जो कि इसका यूज करता है। गेहूं खाने के लिए जो यूज लेगा ना, वो क्या है, वो अपने कंज्यूमर है, मतलब अंतिम व्यक्ति है जो कि इस प्रोडक्ट का क्या कर लेता है, यूज कर लेता है, कंज्यूप्शन कर लेता है, उसको जाना जाता है कंज्यूमर के नेम से। तो देखो, प्रोड्यूसर से किसी भी प्रोडक्ट का कंज्यूमर तक पहुंचना, उपभोक्ता तक पहुंचना ही क्या है, मार्केटिंग। मतलब अपने खेत पर कोई भी प्रोडक्ट प्रोड्यूस हो रहा है वो कहां तक पहुंचेगा साथियों, वो किसान तक पहुंचेगा और किसान तक पहुंच, सॉरी वो कंज्यूमर तक पहुंचेगा, उपभोक्ता तक पहुंचेगा, वो उसका यूज करेगा। तो साथियों ये बीच की प्रोसेस है, मतलब किसान से लेकर या प्रोड्यूसर से लेकर कंज्यूमर के बीच की जो प्रोसेस है इसको किस नाम से जाना जाता है, मार्केटिंग के नाम से जाना जाता है। और agriculture marketing की अगर आपको डेफिनेशन पूछ ले तो यहां पर आपको लिखना है कि कृषि के जो भी उत्पाद है, कृषि के जो भी उत्पाद है वो प्रोड्यूसर से लेकर कंज्यूमर तक पहुंचना ही क्या कहलाता है, मार्केटिंग। मतलब एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूसर से लेके कंज्यूमर तक पहुंचाना क्या है, मार्केटिंग है। कौन सी मार्केटिंग, agriculture marketing. तो ये आपको समझ में आया कि नहीं आया। अब मार्केटिंग में आपके स्टोरेज भी आ जाएगा, लेबलिंग वगैरह, एक स्थान से दूसरे स्थान में बहुत सारे व्यक्ति इसमें काम करते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि आपने गेहूं की या प्याज की क्या की खेती की प्रोडक्शन हुआ, इसके बाद में जो बिचौलिए वगैरह होते हैं, गाँव के बनिया होते हैं, वो क्या करते हैं, अपने प्रोडक्ट को खरीदने आते हैं। क्या बनिया स्वयं उनका यूज करते हैं क्या नहीं, वो किसी अन्य व्यक्ति को देंगे, फिर अन्य व्यक्ति अन्य को देंगे, फिर अन्य को देंगे, और फिर लास्ट में कंज्यूमर इसका क्या करेगा, यूज करेगा। कंज्यूमर क्या करेगा, यूज करेगा। तो ये पूरी जो प्रोसेस है ना, इसको मार्केटिंग चैनल के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं, मार्केटिंग चैनल के नाम से जानते हैं। तो ये इंट्रोडक्शन आप सभी को समझ में आया होगा। अब इसके बाद में अपन चलते हैं अपने गेस पेपर की ओर। तो इसमें गेस पेपर अपने सबसे पहले डेफिनेशन आती है कंज्यूमर सरप्लस। किसकी आती है, कंज्यूमर सरप्लस। ध्यान से समझ लेना, अगर कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा सारी डेफिनेशन समझ में आ जाएगी, कॉन्सेप्ट ही समझ में नहीं आएगा तो डेफिनेशंस भी समझ में नहीं आएगी। कंज्यूमर सरप्लस क्या होता है, कंज्यूमर मैंने क्या बताया, उपभोक्ता, कोई भी वस्तु को खरीदने वाला क्या है, कंज्यूमर है। क्या है, कंज्यूमर है। जैसे कोई भी है, अब वो किसी भी प्रोडक्ट को जिस कीमत पर खरीदना चाहता है या खरीदने को तैयार है, जिस कीमत पर प्रोडक्ट को खरीदने को तैयार होता है और जिस पर खरीद लेता है, जिस पर खरीदता है, उन दोनों का जो अंतर है ना वो क्या कहलाता है साथियों, कंज्यूमर सरप्लस। क्या कहलाता है, कंज्यूमर सरप्लस। जैसे मान लो अब मैं कोई प्रोडक्ट लेने जाऊं, मान लो मार्कर में लेने जाता हूं, अब मेरे को लगता है कि मार्कर कितने तक आएगा, डेढ़ सौ रुपये तक आएगा। कितने तक आएगा, डेढ़ सौ रुपये तक आएगा। मैं मान लेता हूं कि डेढ़ सौ रुपये तक आएगा और ये मेरे को मार्केट में कितने में मिल जाता है, 145 में मिल जाता है। तो ये पांच रुपए मेरा क्या हुआ साथियों, कंज्यूमर सरप्लस, उपभोक्ता अधिशेष। क्या होता है? उपभोक्ता अधिशेष होता है। तो आप समझ गए कि उपभोक्ता या जो भी कंज्यूमर है, कंज्यूमर क्या करता है, जिस पर खरीदना चाहता है और जिस पर खरीद लेता है, मतलब जिस कीमत पर खरीदना चाहता है किसी भी प्रोडक्ट को और जिस पर खरीद लेता है, इसके बीच का जो अंतर है ना वो क्या है साथियों, कंज्यूमर सरप्लस। क्या है? कंज्यूमर सरप्लस है। इसके बाद में दूसरा अपने क्या आता है, प्रोड्यूसर सरप्लस। क्या आता है? प्रोड्यूसर सरप्लस। तो ध्यान से देखना, जिस कीमत पर, जिस कीमत पर वो बेचने को तैयार है, बेचने को तैयार है और जिस पर बेच देता है, जिस पर, जिस कीमत पर बेच देता है, दोनों का जो अंतर है ना वो प्रोड्यूसर सरप्लस कहलाता है। जैसे मान लो मैं 2000 रुपए क्विंटल गेहूं बेचने को तैयार हूं और बिक कितने में जाते हैं मार्केट में, 2500 रुपए क्विंटल के रूप में बिक जाते हैं, तो 500 रुपए किसका होता है, मेरा सरप्लस होता है, मेरा अधिशेष होता है प्रोड्यूसर का। आपको पूछा जा सकता है कि कंज्यूमर सरप्लस किसके लिए होता है, उपभोक्ता के लिए। अगर बात करें प्रोड्यूसर सरप्लस किसके लिए होता है, उत्पादक के लिए होता है। किसके लिए होता है, उत्पादक के लिए होता है। तो ये आपको समझ में आया कि जिस कीमत पर आप किसी भी प्रोडक्ट को बेचना चाहते हो और जिस पर बेच देते हो, इसका जो अंतर है उसको प्रोड्यूसर सरप्लस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट अपने आता है मार्केटिंग। मार्केटिंग क्या है, उपभोक्ता से लेकर, उपभोक्ता से ले, सॉरी, प्रोड्यूसर से लेकर, प्रोड्यूसर से लेकर कहां तक, कंज्यूमर तक, कंज्यूमर तक किसी भी प्रोडक्ट का पहुंचना। मतलब अपन किसी भी प्रोडक्ट को कहां से लेकर कहां तक पहुंचाते हैं, प्रोड्यूसर से लेकर कंज्यूमर तक पहुंचाते हैं। तो इस प्रोसेस को किस नाम से जाना जाता है, मार्केटिंग के नाम से जाना जाता है। इसके बाद में अपने आता है मार्केटिंग कॉस्ट। क्या आता है, मार्केटिंग कॉस्ट। ध्यान से समझना, किसी भी प्रोडक्ट को प्रोड्यूसर से लेकर कंज्यूमर तक पहुंचाने में आने वाली लागत, आने वाली लागत या कॉस्ट क्या कहलाती है, मार्केटिंग कॉस्ट। मतलब प्रोड्यूसर से लेकर कंज्यूमर तक किसी भी प्रोडक्ट को पहुंचाने में जो भी लागत आती है, ट्रांसपोर्टेशन में, पैकिंग में, चाहे वो किसी में भी आए, लेबलिंग वगैरह में, तो वो सारी क्या होती है, मार्केटिंग कॉस्ट होती है। क्या होती है, मार्केटिंग कॉस्ट। इसके बाद में आता है ग्रेडिंग या श्रेणीकरण।
मतलब किसी भी प्रोडक्ट को उसकी गुणवत्ता के आधार पर या आकार के आधार पर उसको अलग-अलग श्रेणियों में डिवाइड कर दिया जाता है, उसको ग्रेडिंग के नाम से जाना जाता है। जैसे सेब है, अब सेब को आकार के आधार पर कर देते हैं, छोटे सेब को अलग कर दिया, बड़े सेब को अलग कर दिया, तो ये क्या है, ग्रेडिंग है। और इस ग्रेडिंग का क्या फायदा होता है, इसका मूल्य अधिक मिल जाता है। ग्रेडिंग किए हुए प्रोडक्ट्स का क्या मिल जाता है, मूल्य अधिक मिल जाता है। इसके बाद में आता है क्रिएशन ऑफ यूटिलिटी, या हिंदी में पूछे तो आपको पूछ सकता है उपयोगिता का सर्जन। क्या पूछेगा, उपयोगिता का सर्जन। तो ध्यान से समझना, क्रिएशन ऑफ यूटिलिटी क्या होता है। क्रिएशन ऑफ यूटिलिटी, देखो साथियों, यूटिलिटी का मतलब है किसी भी प्रोडक्ट की उपयोगिता अपने को बढ़ानी है, किसी भी प्रोडक्ट की उपयोगिता को अपने को क्या करनी है, बढ़ानी है। वो चार प्रकार से अपन क्रिएशन कर सकते हैं। कितने प्रकार से? चार प्रकार से कर सकते हैं। सबसे पहले तो आता है उसकी फॉर्म चेंज कर देते हैं, फॉर्म यूटिलिटी जिसको बोल सकते हैं। देखो टमाटर है, क्या है, टोमेटो या टमाटर है, इसका आप क्या कर दोगे, इसकी फॉर्म किस प्रकार से चेंज कर दोगे। टमाटर के फलों का आप सॉस तैयार कर लेते हो, केचप तैयार कर लेते हो, तो उसका मूल्य बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है, उसकी उपयोगिता बढ़ती है कि नहीं बढ़ती है? कि सर बिल्कुल बढ़ती है। वो देखो टमाटर का भाव जैसे मान लो पांच रुपए केजी है, उस टाइम आप सॉस बना लेते हो तो उसका मूल्य क्या हो जाता है, अचानक ही क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो ये फॉर्म यूटिलिटी हो जाती है कि किसी भी प्रोडक्ट के आकार में चेंज करके या उसका रूप चेंज करके, उसका रूप चेंज करके उसकी मूल्य संवर्धन किया जाता है, उसका मूल्य बढ़ाया जाता है, उसको बोलते हैं फॉर्म यूटिलिटी। एक है place utility. Place utility, place utility में क्या होता है, जैसे बात करें कोटा में गेहूं का भाव क्या है, पंद्रह सौ रुपए, जयपुर में कितने हैं, जयपुर में अपने हैं पच्चीस सौ रुपए क्विंटल। तो अपन क्या कर देंगे, प्लेस चेंज कर देंगे, कोटा से गेहूं को कहां पर ट्रांसपोर्टेशन कर देंगे, अपन कर देंगे जयपुर में। तो क्या हो जाता है, ये प्लेस यूटिलिटी, उसका मूल्य क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। एक अपने आता है पोजीशन। पोजीशन का मतलब होता है स्वामित्व। जैसे किसी व्यक्ति के पास में, जैसे मेरे पास में कोई बाइक है, उसका मेरे को यूज नहीं आ रहा है और मेरे पास में उसकी उपयोगिता बहुत कम है, अब मेरे को उसकी जरूरत नहीं है, अब मैं किसी ऐसे व्यक्ति को ट्रांसफर कर देता हूँ या ऐसे व्यक्ति को बेच देता हूँ, उसको उपयोगिता अधिक है, तो मेरे पास में तो उसकी रेट कम थी, पर वहां पर जाकर उसकी रेट क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है, क्योंकि किसी उस प्रोडक्ट की उसको क्या थी, अत्यधिक आवश्यकता थी। अब ऐसे मार्कर समझ लो, अब ये मार्कर किसी स्टूडेंट के पास में हो, ये मार्कर किसी स्टूडेंट के पास में हो, उसके पास में डिजिटल बोर्ड नहीं है, सही। अब उसकी उप-, उसके पास में इसकी उपयोगिता है क्या? नहीं है, पर वो मेरे को बेचेगा तो मैं इसको अच्छी कीमत पर लूंगा क्योंकि मेरे पास में इसकी क्या है, उपयोगिता है। इसको बोलते हैं क्रिएशन ऑफ यूटिलिटी। क्या बोलते हैं साथियों? मैं क्रिएशन ऑफ यूटिलिटी के नाम से जाना जाता है। अब अपन चलते हैं आगे की ओर। आगे आता है स्पेकुलेशन और हेजिंग। क्या आता है? स्पेकुलेशन और हेजिंग। ये होता है सट्टा बाजार, उसमें आपको क्या देखना है, अंतर, अ, देखना है। इसके साथ ही मार्केटेबल सरप्लस और मार्केटेड सरप्लस है। जो अपन ने सरप्लस अभी पढ़ा था ना, प्रोड्यूसर सरप्लस, उसके ही टाइप्स है मार्केटेबल सरप्लस, मार्केटेबल सरप्लस और मार्केटेड सरप्लस, मार्केटेड सरप्लस। अब देखो इन दोनों में ध्यान से अंतर समझ लेना कि कोई भी प्रोड्यूसर है, क्योंकि प्रोड्यूसर सरप्लस किसको मिलता है, प्रोड्यूसर सरप्लस मिलता है उत्पादक को। तो ये किसके टाइप है, ये प्रोड्यूसर सरप्लस के टाइप है। तो ये अपन किसकी बात करेंगे, प्रोड्यूसर की बात करेंगे। तो कोई भी प्रोड्यूसर है उसका अपन नाम की बात करें तो राकेश मान लो, राकेश कोई क्या है, प्रोड्यूसर है, सही। वो राकेश क्या करता है साथियों, राकेश करता है प्रोडक्शन करता है। किसका प्रोडक्शन करता है, गेहूं का। उसके पास में कितनी क्विंटल हो जाती है, 500 क्विंटल। कितनी हो जाती है, 500 क्विंटल हो जाती है। और 500 क्विंटल में से वो अपने घर वालों के लिए, वो अपने घर वालों के लिए, घर खर्च के लिए, मजदूरों के लिए इसमें से 100 रख लेता है। कितनी, 100 क्विंटल रख लेता है। अब बचती कितनी है साथियों, 400 क्विंटल। कितनी बचती है, 400 क्विंटल बचती है। मतलब ये मार्केट में बेचने के लिए ही तो है। अब 100 तो रख ली उसने खुद के कंजप्शन के लिए, पशुओं के कंजप्शन के लिए, मजदूरों के लिए 100 रख ली, 400 बच रही है। अब इस 400 का क्या करेगा, मार्केट में ही बेचेगा अंत में तो, सही। तो वो क्या करता है, ये जो 400 क्विंटल है उसको जाना जाता है मार्केटेबल सरप्लस। किस नाम से, मार्केटेबल सरप्लस या विक्रयी अधिशेष के नाम से जानता है। विक्रयी मतलब मार्केट में बेचने योग्य है, मतलब अपने को मार्केट में इसको बेचना है, आज बेचो कल बेचो चाहे परसों बेचो, इसको बेचना है। तो मार्केटेबल सरप्लस राकेश के पास में कितना हो गया, 400 क्विंटल। कितना हो गया, 400 क्विंटल। इसके बाद में तो ये तो समझ में आ गया कि, अ, जो भी प्रोडक्ट, अ, प्रोडक्शन होता है उसको मार्केट में कितना अपने को बेचना है, वो क्या होता है, मार्केटेबल सरप्लस। अब इस 400 में से वो क्या कर देता है, राकेश ढाई सौ क्विंटल तो बेच देता है। कितनी? ढाई सौ क्विंटल वो बेच देता है और बाकी 150 वो रख लेता है कि मैं बाद में जब ऊंच, इसके भाव अच्छे आएंगे, अच्छी प्राइस होगी, तब मैं इसको क्या करूंगा, बेचूंगा। तो डेढ़ सौ उसने रख ली और ढाई सौ बेच दी। ढाई सौ क्या कर दी, बेच दी। तो ये ढाई सौ क्विंटल क्या है, ये मार्केटेड सरप्लस है। ये क्या है, मार्केटेड सरप्लस है, मतलब मार्केट में बेच दिया। कितनी क्विंटल है, ढाई सौ क्विंटल। तो ये क्या है साथियों, मार्केटेड सरप्लस है। क्या है, मार्केटेड सरप्लस है। तो ये अपना क्या हो जाता है, मार्केटेड सरप्लस। मार्केटेबल कितना आ जाएगा साथियों, मार्केटेबल अपने आ जाएगा चार सौ क्विंटल, और बाद में बेचने के लिए उन्होंने डेढ़ सौ क्विंटल रखा। तो दोनों में अंतर आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। इसके बाद में अपन चलते हैं आगे की ओर, मार्केटिंग मिक्स और मार्केटिंग सेगमेंटेशन क्या होता है। एक तो मार्केटिंग मिक्स होता है, मिक्स, इसका एक फोर पी सिद्धांत भी है, उसको ध्यान से रखना। इसके बाद में एक मार्केट सेगमेंटेशन, मार्केट सेगमेंटेशन, देखो इसको ध्यान से समझ लो। इसमें मार्केट को क्या कर दिया जाता है, अलग-अलग भागों में डिवाइड कर दिया जाता है। जैसे ये बच्चों का मार्केट है, ये बड़ों का मार्केट है, ये बूढ़ों का मार्केट है, सही। लिंग के आधार पर ये पुरुषों का है, ये स्त्रियों का है, सही। तो ये किसके आधार पर बांट दिया, ये लिंग के आधार पर बांट दिया। जियोग्राफिकल एरिया, जैसे ये गांव का मार्केट है, ये सिटी का मार्केट है, ये कोई नेशनल मार्केट है, ये इंटरनेशनल मार्केट है। इस प्रकार से जियोग्राफिकल एरिया के आधार पर बांट दिया। एजुकेशन के आधार पर ये शिक्षित लोगों का है, ये अशिक्षित लोगों का है। इस प्रकार से मार्केट को अगर अपन डिवाइड कर देते हैं ना, तो वो क्या होता है, मार्केट सेगमेंट होता है। क्या होता है, मार्केट सेगमेंट होता है। ये सब्जी मार्केट है, ये बुक्स मार्केट है, ये अदर मार्केट है, ये कपड़ा मार्केट है। तो ये क्या होता है, मार्केट सेगमेंट। क्या होता है, मार्केट सेगमेंटेशन होता है। मतलब मार्केट को अलग-अलग श्रेणियों में बांट देते हैं, जो, अ, अपने पास में जो कंज्यूमर्स आएंगे उनकी आवश्यकताओं के आधार पर। तो वो क्या होता है, मार्केट सेगमेंटेशन। एक होता है मार्केटिंग मिक्स। क्या होता है, मार्केटिंग मिक्स। इसमें एक तो होता है प्लेस, प्रोडक्ट, इसके साथ में ही बात करें इसमें प्रमोशन आ जाएगा, तो ये क्या है साथियों, ये अपने है क्या, मार्केटिंग मिक्स। मार्केटिंग मिक्स में होता है कि जैसे मान लो कि जिस पैलेस पर नहीं है वो ही क्रिएशन ऑफ यूटिलिटी से रिलेटेड ही है, ये उसकी उपयोगिता बढ़ाने के लिए ही किया जाता है मार्केटिंग मिक्स। अब इसके बाद में अपन चलते हैं आगे की क्वेश्चंस की ओर। आगे का आता है मार्केट इंटीग्रेशन। इस पर आपको टिप्पणी याद रखनी है। इसके साथ ही मैंने मार्केट चैनल अभी थोड़ी देर पहले बताए थे, उन पर आपको टिप्पणी याद रखनी है। इसके साथ ही मार्केट के अलग-अलग फंक्शन होते हैं, फिजिकल फंक्शन, फंक्शन होते हैं। इसके साथ ही अगर बात करें उसमें सहायक कार्य भी होते हैं, इसके साथ ही मार्केटिंग के फंक्शन भी होते हैं। तो ये फंक्शंस आपको याद रखने हैं। इसके साथ ही अपने को फोर पी सिद्धांत जो मार्केटिंग मिक्स का है वो याद रखना है। इसके बाद में आता है नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, बाजार की आपको परिभाषा लिखते हुए प्रतिस्पर्धा के आधार पर, on the basis of buyer, जैसे मोनोपोली मार्केट, सॉरी सेलर के आधार पर है, मोनोपोली, ओलिगोपोली, सही। तो ये किसके आधार पर है, सेलर के आधार पर, on the basis of buyer. तो मोनोस्पोनी, ड्यूओस्पोनी, तो ये ओलिगोस्पोनी, ये क्या है, ये अपने प्रतिस्पर्धा के आधार पर है। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद में आता है पीएलसी, कंफ्यूज हो जाते हो, product life cycle. Product life cycle में क्या होता है साथियों, जैसे प्रोडक्ट है मार्केट में जाएगा तो मार्केट में लोग जो कंज्यूमर्स हैं वो उसके प्रति क्या होंगे, पहले तो परिचित होंगे, उसके बाद में उस प्रोडक्ट की धीरे धीरे मार्केटिंग में क्या होगी, ग्रोथ होगी। इसके बाद में वो अप लेवल तक चला जाएगा, मतलब मैच्योरिटी लेवल तक चला जाएगा, जहां तक बिकना है वो बिक जाएगा। इसके बाद में बिक्री क्या हो जाएगी, घटने लग जाएगी, बिक्री क्या होने लग जाएगी, घटने लग जाएगी। तो ये अपने क्या होती है, प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल होती है। तो इसके स्टेप्स आपको बतानी है, कौन सी स्टेप्स का क्या कार्य रहता है और कौन सी स्टेप्स में क्या रणनीति अपने को अपनानी पड़ती है। जैसे फर्स्ट है परिचित, परिचित में प्रमोशन अधिक करना पड़ेगा, सही है। उसमें क्या रहता है, उसमें जो रेट है, रेट हाई रहती है, सही। बीच में मैच्योरिटी पर रेट क्या रहती है, कम रहती है। तो ये आपको क्या करना है, याद करना है। इसके बाद में है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्या है और पूर्ण लागत सिद्धांत को उदाहरण सहित आपको समझाना है। इसके बाद में विपणन लागत या मार्केटिंग कॉस्ट, जो कि मैंने डेफिनेशन बता दी है, और इसको प्रभावित करने वाले कारक और उच्च विपणन लागत ये कब होती है, जब बीच में बिचौलिए अधिक होते हैं ना, बिचौलिए अधिक होते हैं तब ये लागत अधिक होती है। और इसको कम करने के लिए क्या क्या उपाय करने चाहिए वो आपको बताने हैं। और फिर निम्न पर टिप्पणी, ए ओ ए आ जाएगा, जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है, एग्रीमेंट ऑन एग्रीकल्चर। इसके बाद में F C I, food corporation of India. इसके बाद में सेंट्रल वेयर हाउस, वेयर हाउस क्या बोलते हैं, जिसमें स्टोरेज के लिए एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स को रखते हैं या प्रोडक्ट्स को रखते हैं, तो वो क्या होता है, सेंट्रल वेयर हाउसिंग होता है। इसके बाद में एग्रीकल्चर प्राइस पॉलिसी के बारे में आपको याद करना है। नेक्स्ट अपने हैं भारतीय बाजारों में कृषि उत्पादों के क्रय और विक्रय करने की प्रचलित जो भी विधियां हैं वो आपको क्या करनी है साथियों, याद करनी है। क्या करनी है, याद करनी है। अगर इसके किसी स्टूडेंट के पास में नोट्स नहीं है तो मेरे को एक बार आप मैसेज कर देना, जो आपके पास में नंबर दिए हुए हैं वहां पर मैसेज करने के बाद में ऐप की लिंक मिलेगी, वहां पर आपको agriculture marketing का ओनली कितने में मिल जाएगा, वन नाइन में मिल जाएगा। कितने में मिल जाएगा, वन नाइन में। अगर वन नाइन रेट वहां पर नहीं दिखाया हो रहा है तो आप मेरे को क्या कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, आपको वन नाइन में कंप्लीट मिल जाएगा agriculture marketing की क्लासेस, नोट्स वगैरह सब कुछ मिलने वाला है। ऐप को डाउनलोड रखना और इसके साथ ही चैनल पर नए हो तो चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि सबसे पहले हर नोटिफिकेशन आपके पास में आए। अब मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत साथियों।